हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त desinuskheuttrakhand यूट्यूब चैनल से। दोस्तों, आज का जो हमारा विषय है वह लाजवंती के ऊपर है, जिसे छुईमुई के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, ये जो है ये लाजवंती के बीजों का पाउडर है। ये बीजों को मैंने पीस का पाउडर बना रखा है, फ़िलहाल मेरे पास बीज नहीं है। तो दोस्तों, जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। चलते हैं दोस्तों अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, ये लाजवंती के बीजों का पाउडर है। तो बीज मेरे पास में अभी नहीं है, तो मैं आपको सिर्फ पौधा दिखाता हूँ। ये छुईमुई का पौधे का चित्र है। दोस्तों, आप इसकी पहचान कर सकते हैं ये किस तरह का होता है। अगर इसे हाथ लगाएं तो हाथ लगाने से इसके पत्ते अपना बंद हो जाते हैं। और ये इसके बीज हैं लाजवंती के। दोस्तों, ये इसका चित्र है, आप देख रहे हैं। तो आप इसको देखकर आप इसकी पहचान कर सकते हैं। यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे स्वास्थ्य के लिए। अगर हम इसके गुणों की तरफ चलें तो इसमें बहुत सारे गुण पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए उपयोगी होते हैं। तो दोस्तों, अगर हम इसका सेवन करते हैं लाजवंती का, तो यह हमारे अस्थमा, जो दमे की दिक्कत होती है, उसको दूर करने में भी काफ़ी सहायक होता है। और जैसे गठिया बाई का दर्द होता है, घुटनों जोड़ों में दर्द होता है, उसमें भी, भी यह हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तीसरा दोस्तों, जैसे कोई घाव हो जाता है शरीर में, वह घाव नहीं भरता है, तो इसके अगर पत्तों का रस डाला जाए घाव पर तो वह जख्म जल्दी भरना शुरू हो जाता है, घाव जल्दी भरता है। चौथा दोस्तों, ये मूत्रवर्धक होता है। अगर मूत्र की मात्रा कम आता है, पेशाब कम आता है, तो ये पेशाब खुलकर लाता है। और सबसे अधिक उपयोग दोस्तों इसका धात स्वप्नदोष नपुंसकता की बीमारी में करा जाता है। आज का विषय हमारा उसी के ऊपर होगा, लेकिन थोड़े से आपको मैं गुणों से परिचित करा दूं। ये देखिए, हमने इसके थोड़ा लाजवंती के चूर्ण का पाउडर डाला है पानी में, और ये कुछ समय बाद अपने आप ही है बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। तो ये मान के चलिए कि हमारा वीर्य भी इसी की बात ही गाढ़ा हो जाएगा, इतना गाढ़ा अगर हम इसका सेवन करते हैं। तो दोस्तों, और इसके गुण ये है कि ये हमारे शरीर से विषैले तत्वों को ये शरीर से बाहर निकालता है, चर्म रोग, फंगस को नष्ट करता है। किसी को डिप्रेशन की दिक्कत है तो उसमें भी ये बहुत अच्छा आराम करता है। मधुमेह, शुगर की अगर किसी को परेशानी है तो उसमें भी काफ़ी अच्छा फ़ायदा करता है। किसी महिलाओं को अगर मासिक धर्म में कोई दिक्कत परेशानी है तो इसकी जड़ों का सेवन करा जाए तो उसमें भी बहुत अच्छा फ़ायदा होता है।
और बवासीर में इसके बीजों का चूर्ण यानी कि इस पाउडर का चूर्ण का सेवन कराया जाए तो बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। अगर किसी के पेट में अल्सर है, जख्म हो रहे हैं तो इसके पत्तों का रस का सेवन करने से अल्सर में बहुत अच्छा आराम मिलता है। और अगर लीवर में इन्फेक्शन है तो लीवर में भी इसके पत्तों का अर्क से लाभ लिया जा सकता है। तो दोस्तों, जैसे किसी को सपन दोष है और शीघ्र पतन की दिक्कत है और धात जाती है पेशाब के साथ आगे पीछे कतरे जाते हैं तो आप लाजवंती के बीजों को लाकर साफ करके उसका बारीक महीन पाउडर बनाएं और उसमें बराबर की मात्रा में मिश्री मिलाकर आप उसका सुबह शाम दूध के साथ में या पानी के साथ में सेवन करते हैं तो आपकी धात जाने की समस्या, सपन दोष की समस्या ख़त्म हो जाती है और आपका वीर्य भी इसी पदार्थ की तरह गाढ़ा हो जाएगा जो आप देख पा रहे हैं। जो ये मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये लाजवंती के बीज हैं जो हमने पानी में डाले थे और ये देखिए किस तरह से ये गाढ़े गाढ़े हो गए, जम गए हैं। तो इसमें एक चिकना पदार्थ होता है, लालनुमा होता है। अगर हम इसके बीजों को ऐसे ही खाएंगे तो हम इसको निगल नहीं पाएंगे फंकी मारकर, या इसे पानी में डालकर हम इसे ऐसे खाए निकलेंगे तो ये हमारे गले में अटक जाएगा। तो आप इसको जैसे ही आप अन्य औषधि के साथ में या मिश्री के साथ मिलाकर सेवन करते हैं तो जैसे ही आप इसको फंकी मारेंगे तो उसके ऊपर से आपको तुरंत ही पानी पीना है या गिलास पीना, एक गिलास दूध पीना है, जिससे आपके अंदर ये जो इसका पाउडर होगा वो सीधे आपके पेट में चला जाए, नहीं तो ये आपके जीभ में चिपक सकता है, गले में अटक सकता है। आप देख रहे हैं, ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है, इन्हें पानी को बांध दिया है। और ये इसी तरह से आपके वीर्य जो पानी की तरह पतला होगा, उस पानी की तरह वीर्य को भी इस तरह ये शहद की तरह बिल्कुल गाढ़ा कर देगा, पेस्ट बना देगा, Favicol की तरह गाढ़ा कर देगा। और आपकी रमण शक्ति यानी कि आपकी सेक्स करने की पावर भी कई गुना बढ़ जाएगी। तो ये दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण इसका प्रयोग स्वप्नदोष, धात और शीघ्र पतन पर करा जाता है। इससे नपुंसकता भी ख़त्म होती है और ये वीर्य को मक्खन की तरह, शहद की तरह गाढ़ा कर देता है। तो ये इसका दोस्तों आजमाया हुआ प्रयोग है, आप इसी की बात है आपका वीर्य भी गाढ़ा हो जाएगा। तो आप इसका लाजवंती का प्रयोग करके अगर आपको कोई परेशानी है तो आप अपना फ़ायदा उठा सकते हैं। तो मिलेंगे दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। मेरे चैनल को।